संसार नहीं था पहले सरकार तो मौझूद थे संसार से पहले संसार नहीं था मेरे सरकार से पहले और रभ रह्मत आलम जिसे कह कह के बुलाता था कौन भला एहमद मुख्तार से पहले आईए हाजरी इस वक्त मैं करतबा फिर से मौझ का सपरते करना चाहता हूँ माउट से हमारे दर्मियान बहुत ही खुश गुलू शायर वो पूरत लहजा ऐसी आवाज हाजरी जो नौजवाना ने दिल की धड़कनों के साथ बुजर्गों की दिल की धड़कनों पर भी हुकूमत करने का शौर जानती है मुकूमत करने का फन जानती है उस समान उस आवाज से मुलागात करें हाजरी जब माइक पर आएगा और अपना कलाम आप अज़रात की जहीन समान के नजर करेगा तो यह हमारे जो बच्चे बैठे हैं इंशालला कल उसके कलाम को गुन बुनाते हुए नजर आएंगे वो नाम है चनाब फारूग दिलकश मौवी का मैं इस वक्त उन से इत्मास कर रहा हूँ कि आप तश्रीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें चनाब फारूग दिलकश मौवी माइक मौजज़ हाजरीन आपके दियारे मुहबत में पहली हाजरी मेरी है ये मेरी कुस नसीबी है मौतरम बड़े भाई आपताब सहब ने मुझे इतने अच्छे सामयन के बीच खड़ा किया है मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ भाई आपताब आलम सहब का और रहान भाई है नाजिमे मुशारा माशालला बादे इसा से लेके बड़ी मेहनत कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं आपको जगाने की मुझे लग रहा है कि आप मुशारा सुनने ने एक खाने आए है और मैं गुजारिश करूँगा डाइच भी थोड़ा सा बिदार हो जाए जब डाइच बिदार होगा तो इशालला आप भी बिदार हो जाए है इसलिए कि ये नाते नभी की महफिल है जब कोई शायर अपने शेर को आपके सामने रखता है आप उसे सुभानला अलहांदूल्ला की सदाओं से उनका होसला बढ़ाएं ये आपका हम बनता है इसलिए कि महतरम दिल खैराबादी सहब जो पूरे दुनिया में सुने जाते हैं महतरम वही वसीम रामपुरी सहब इनको भी बड़ी महबतों से सुना जाता है भाई असदादमी सहब को भी सुना जाता है ये काफी तवील सफर करके आपके दर्मियान यहां आई हुए है मैं चाहता हूँ कि यही से एक माहौल बना दीजिए इस मशायरे को जो है मुशायरा बना दीजिए जमील अक्तर सहब आप मेरे बड़े भाई हैं थोई सी मेहनत आप अपनी बढ़ा दीजिए इसालला मुशारा मुशारा हो जाएगा कलिम तारी सहब ख़ड़ रहे थे तो मुझे लग रहा था माईक बहुत कमजोर है लेकिन माशालला बहुत अच्छा पड़े है आप लेकिन समाते कमजोर थे आपके अब मैं चाहता हूँ कि आपकी समाते यहां से मजबूत हो जाए मुहतरम उस्तादु सोरा मेरे बहुती करम फर्मा अमीर हमदा साहब तस्रीफ रखते हैं मैं सदर मुशूस की अजाज़त और यहां से मैं यहां मेरे बिरादराने हिंदू भाई भी यहां तस्रीफ रखते हैं मैं चाहता हूँ कि चाहता हूँ कि चाहते वही से मैं अपनी बास सुरू करता हूँ लेकिन उससे पहले एक बार पूरा मजमा जी लगाकर दूर देपाक का हदिया पेश करें पढ़े अल्लाहुमस सल्याला त्यार हैं आप लोग दोनों हाथों को उठाईए फजाओं में और बोलिए सुभान ला नहीं नहीं बहुत कमजोर पढ़ रहे हैं देखिए दाहिना बासु हमें से मजबूत होता है लेकिन ये मुझे मजबूत मालूम पढ़ रहे हैं लेकिन आप क्यों कमजोर हैं उठाईए दोनों हाथों को बोलिए सुभान ला और मचल के बोलिए सुभान ला कि नहरों की पेगे चान का गांसे लाओगे कि नहरों की पेगे चान का गांसे लाओगे गादी का अर्मान कहां से लाओगे नफरत की ये औहग में जब जल जाएगा ऐसकिन दोस्तान कहां से लाओगे चोटा भाई तन्वीर अप्तर के हवाले से चार में से परता हूं लाजा फरमाएं कि जर्लागों चैटान बना दे या लाओ कि जर्लागों चैटान बना दे या लाओ एक अच्छा इनसान बना दे या लाओ एक अच्छा इनसान बना दे या लाओ आपस में भाई जारागों मिल्नत गो अच्छा इनसान बना दे या लाओ बना दे या लाओ माला कम कर दीजिये दात जादा कर दीजिये कहाँ दीजिए सुभान अनलाह आईए मैं हाजरी लगाता हूँ यहां से चार मिस्रे पढ़ता हूँ कराज अधिक अकिदत के तोर पे विसाद भाई मलाज़ा फरमाएं थे वो अल्लाह के वली सुनिए गाज़ थे वो अल्लाह के वली सेर अगर पहुंचे तो आपकी द्वाई चाहता हूँ लाज़ा फरमाएं कि थे वो अल्लाह थे वो अल्लाह के वली और वक्त के सुनिए थे थे वो अल्लाह के वली और वक्त के सुनिए थे थे वो अल्लाह के वली और वक्त के सुनिए थे बापा भी बता हुआ अखिये बापा भी बता हुआ अखिये कितने आली शाने थे थे वो अल्ला के बनी और बट के सुलताने थे कि उन्ने का रुद्बा उन्नी की अखिमते हो भला कैसे बया उन्ने का रुद्बा उन्नी की अखिमते हो भला कैसे बया अच्छे या अच्छे लोगे इसे तेगलीज के तरबाने थे आप अल्ला के वली और बट के सुलताने थे बहुत बहुत शुक्रिया आईए चार मिसरे यहां से और पेश करता हूँ और धीरे धीरे एक छोटी नजब तक पहुशने की कोशिश कर रहा हूँ अभी भी आपकी समाते बहुत कमजोर है लग रहा है कि दुचार से पढ़के मैं पनी जिगह ले रहे इजादत है पढ़ू तो कहे दिजिए सुभान अल्ला देखिए जेके मीडिया जाविद भाई हमारे मौश से बहुत लंबा सफर करके यह भी आपके दियारे मुहबत ने आये हुए है यह पूरी दुनिया को दिखाएंगे और यह आप साबित कर दिजिए कि बढ़ाओं के लोग किस तरीके से मुशारा सुनते है चाहिए वो बाहरिया हो या नातिया मुशारा हो एक बार अपनी बेदारी के सुभूत पेश करें कहें मचल के सुभान अल्ला दोजग को गरतर रह का बुनेगार चाजिए सुभान अल्ला इस पे नहीं कहना है दोजग को गरतर रह का बुनेगार चाजिए और जन्नत को मुस्तफा का बुनेगार चाजिए करी जन्नत को मुस्तफा का वफादार चाजिए करी जवा तेरी बेखिस्त को देखेंगे बाद में पहले मेरे रसूल का दीदार चाजिए पहले मेरे रसूल का दीदार चाजिए आती है अरश पाक से दावत रसूल की अर्मकेडी का चाला एक पहाना था दो से तो पहाना था दो से तो पहाना था दो से तो अर्मकेडी का दो से तो पहाना था दो से तो पहाना था दो पहाना था दो अर्लबों पर बदवा होती नहीं दिल में नफरत और लबों पर बदवा होती नहीं दिल में नफरत और लबों पर दिल में नफरत और लबों पर बदवा होती नहीं सब खफा हो जाएंने की मा खफा होती नहीं दिल में नफरत और लबों पर बदवा होती नहीं सब ख़पा हो जाए लेकि माँ ख़पा होती नहीं जमीर भाई ये भी शिर्म लाज़ा फरमाएं कि मैंने देखा सब ने देखा ये डाइक जब पीछे देखता हूँ तो ये इधर फोटे रीचार जितने बैठे हैं सब बड़ा बड़ा मुबाइल लेकि ये देख लो कसम खुदा की सब अपना अपना चाइनल चला रहे हैं माशा लाज़ा यहां शायरों की रूह निकल रही है और ये सब लोग ये सब छोटे छोटे बैचारा भी बालिग होने वाले हैं ये राद भर में बालिग हो जाएं ये जो बड़े हैं कम से कम वो तो अपनी दौाएं दें थ्वासा डाइस विदार हो जाएं कलीम भाई मैं माफी चाहूंगा लेकिन सबकी बारी आएगी यहां पर अपना शायरों की आप भी तयार हो रहे हैं शाल्ला आपको भी इसी मैं ने देखा गए सफर में मैं ने देखा है सफर में रोटी मां के हाथ की बासी हो जाती है लेकिन बेमजा होती नारा ए तक्बीर नारा ए रिसाला जनाब फारुग दिलकाश तीन हिस्सा मजमा बेदार होगा लेकिन यहां से मैं देख रहा हूँ यहां तक कुरसी है यह एक दो खाली है ने यहां के लोगगा भी बेदार ने आप भी बोल दो मेरे भईया सुबाहन अलम देखिए तीन सौरा बाकी है बहुत जाद फैरिस नहीं है छे शायरों की फैरिस थी कलीम भाई है और वसीम भाई दिन भाई तन्वीर असद भाई मैं है और आखिर में जमीर भाई भी पढ़ेंगी इंशाला ला करनू अभी अधिस अधिस नहीं है वसीम भाई को सुनना है और असद भाई को जी फरमाई से मासाला आना सुरू होगी तो लग राया कुछ पेड़ पेड़ प्फल वगड़ आना सुरू होगी इसी तरह हादरीन मुस्कुराते हैं तो अच्छे लगते हैं आप माशाद भाई बिल्कु अधिन नभी की देखे करें अच्छे ये दुवा रखा हुक्म हुआ है पढ़ दू वसीन भाई ने हुक्म दिया है अभी दिन खेरावादी साहब भी हुक्म देंगे युशाला उसको भी पूरा करूंगा मैं पेश करता हूं मिलाजा फरमाएं कि मैंने देखा सब ने मैंने देखा गए सफर में रोटी मां के गाति की मैंने देखा गए सफर में मैंने देखा गए सफर में रोटी मां के गाति की बासी ओजाती गेने के बेमजा होती ने की बेशक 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 बोले मचल के सुभान अल्ला बहुत शुक्रिया जमील भाई हुख वोगा एक पर्ची आई ही वो मैं पढ़ दूँगा उससे पहले मैं चारे विज़े अपनी तरफ से पढ़ता हूं सुनना चाहते हैं कह दीजिए सुभान अल्ला जालिम ये चाहता है जालिम ये चाहता है कुर्यान छुड़ दे घपिरा के घमर सुन का हर्मान छोड़ दे घपिरा के घमर सुन का हर्मर नमा हमें को बूल गए मर जाएगे मगए मुम्किन नहीं की दौलते इमान छोड़ दे मुम्किन नहीं की दौलते इमान छोड़ दो जी जी सुभान अल्ला आपका हुक मैं है हाँ वह मैं नीका लहाँ है हाँ वह उसके तखलीकार यहीं बेठे मैं पेश करता हूँ हुकम हुआ है जमाल गूमबद खजिरा कहां सेलाओगे जमाल गूमबद खजिरा कहां सेलाओगे जमाल गुम्बदे खजिरा का खासला होगे और नबी से फिर के उजाला का खासला होगे और एक मन्खबत का शेर आमीर हमजा सहब हजरत बिलाल हमसी रजिला तोलाओं की शान में पेश करता हूँ बतुरे खास लहाज़ा फरमाएं के हजार बार फुकारो अजान दुनिया में हजार बार फुकारो अजान दुनिया में हजार बार हजार बार पुकारों अजान दुनिया में मगर बिलान सा मगर बिलान सा नहीं जा कहा से ना होगे मगर बिलान सा मगर बिलान सा नहीं जा कहा से नहीं जा कहा से नहीं जा कि नभी के दिने पे मिटने की बात करते हैं कि नभी के दिने पे मिटने की बात करते हो कि नभी के दिने पे मिटने की बात करते हो अरे हुसेन जैसा हुसेन जैसा कले जा कहा से ना होगे हुसेन जैसा कले जा करना से ना होगे बहुत बहुत शुक्रिया दिल भाई जमील भाई एक मतला और शेर में नाति पाक की पेश कर देता हूँ बतोरे खास मिलाज़ा फरमाएं आईए जल्दी से बहुत ये नोट लेका आना तो जल्दी से आ जाए जाए एक मतला पेश करता हूँ जमील भाई बिलाजाएं उस्ताद सौरा मुतरम अमीर हम्ता साहब की दौाएं मिल रही हैं ये मेरी खुश्मसी भी बड़े भाई दिल खेराबादी और वसीम ग्रामफुरी साहब और असदादी साहब और च्छोटा भाई तन्वीर अगतर है इस सभी की दौाएं और यहां से मतला पेश करता हूँ दिल भाई समात करें तालिक मिले वाले की हर अदा निरा ली गए कालिक मिल वाले की हर अदा निरा ली गए कुपर के अधेरों से रोशनी निकाली गए कुपर के अधेरों से सुभान अल्ला कन्वीनर मुशारा अफ्ताव साहब भई अपनी दुआओं से नवाज रहें भई सुभान अल्ला सुभान अल्ला एक काम के काम में बहुत ज्यादा मश्गूल है अफ्ताव भई ठोड़ा टाइस को वक्त नहीं दे पा रहे हैं की जिम्मेदारिया होती है कन्वीनर की ये जिम्मेदारी भी जरूरी है तो एक मर्दबा अफ्ताव भाई के लिए बोले मचल के सुभान अल्ला कैसे सही करो हैं मेरे बस्वत पूरी में जब साथ दे रहे हैं तो छोड़ी हमाई जीसा भी चलड़ा है पेश करता हूँ शेर्म लाजा फरमाएं कि जिसने उन्हें को देखा है जिसने उन्हें को देखा है हो गया फिदा दिन से जिसने उन्हें को देखा गए हो गया फिदा दिन से जिसने उन्हें को देखा गए हो गया फिदा दिन से उन्हें का चेहरे अन्यवर इसकदर जमाली है उन्हें का चेहरे अन्वर इसकदर जलाली है कि उन्हें का चेहरे अन्यवर इसकदर जमाली है और दूरे डाइस के हमाले से एक शेर कलिम भाई मलाजा फर्माएं कि रख के सर को सजी देए जमीर भाई शेर के मुझे बहुत अजीज़ आपके लिए पड़ता हूं कि रख के सर को सजी देए में मुस्तफान जो मागा रख के सर को सजी देए में मुस्तफान जो मागा रख के सर को सजी देए में मुस्तफान जो मागा मेरे रब ने कब कोई मेरे रब ने कब कोई बाति उनकी ताली गए काथ लिक लिवाद सुभान ल्ला सुभान ल्ला हाजरीन फारूग दिलकश साफ अपना कलाम आप अज़राद की जहीर समात के नजर कर रहे थे और आप अज़राद के चेहरों पर मुस्कुराहट आई आप अज़राद अपनी दौाओं से अपनी महबतों से नवाज रहे थे यही हाजरीन मुशारे की काम्याबी है मैं बहुत मुबारक बात पेश कर रहा हूँ आप अजरात को आप अजरात अगर जोर से सुभान अल्ला नहीं कह सकते तो आप अजरात आहिस्ता से भी सुभान अल्ला कह सकते आपका जब हाथ उड़ता है तो ताइद होती है अशार पर हाजरीन शायर के होसलाव जाई होती है सिर्फ एक बंद पढ़ूंगा हाजरीन और बड़ी तेजी के साथ आपके महभूब शायर को आपके हुजूर पेश कर दूँगा फारुक इलकष शाहब ने अर्द किया कि कसीर तादाद में हमारी मा और बहने इसको तुरत महभूब का हिस्सा है बेशक आजरीन और मैं देख रहा हूँ आजरीन कि अगर माए है इस महभूब में तो बच्छों के वालिदे मुहतरम भी इस महभूब में है हाजरीन मा के हवाले से आप अजरास से गुतुगू की गई मा का हर मजाहिब में हाजरीन इहतराम बताया गया चाहे हिंदू मजाब हो सिखो इसाई हो इसाई हो दुनिया के तमाम मजाहिब में हाजरीन मा के मरातिब मा की अजमत बयान की गई और क्यों न की जाएं क्योंकि आकाए मद्नी ने अगर मा के कदमों के नीचे कहा है कि तेरी जन्नत है तो आकाए मद्नी ने ये भी कहा है कि उसी जन्नत का दर्वादा तेरा बाप है हाजरीन ये हमारा दोस्त हमारा भाई रामपूर से आकिबाया है इसने मुझे एक हुखम दिया है बहुत तबील नजम है सिर्फ एक बंद पढ़ोंगा वालिदे मुख्तरम के हवाले से और आप अजरात को शरीक करता हो थोड़ा सा पेदार करने की कोशिश करता है आपका भाई आपका बेटा मुलाज़ा परमाए के रह्मतों की तरहा वो मेरे साथ है सर पे साया विगन बाप का हाथ है बाप का घर में आला सा किरदार है बाप मुंसिपी है बाप सालार है बाप शाहे जहां बाप अक्बर बना बाप दुनिया में दारा सिकंदर बना बाप की गोद बच्पन में मेला बनी बाप की गोद सावन में जूला बनी बाप के आगे उफ्तक्त करना कभी कह रही हैं हमारी किताबे सभी सकत मेहनत से रोजी कमाता है बाप आन्धी तूपा से हमको बचाता है बाप चाहूं दी है बुझे उजला ढूप में एक परिष्टा दिखा बाप के लूप में अपने बेटे की आँखों का तारा बना बाप मुश्किल में मेरा सहारा बना बाप मुश्किल में मेरा सहारा बना बहुत शुक्रिया आप ताप ताप कर्ण्विनर मुश्यरा आपका बहुत शुक्रिया